उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव के मतदान होने के बाद अब कांग्रेस ने अपने कुनबे को बढ़ाना शुरू कर दिया है, क्योंकि लगातार कांग्रेस चाहती है कि वह उत्तराखंड में और मजबूती के साथ जनता के बीच में जाए। इसी क्रम में उन्होंने यूथ कांग्रेस से जुड़े हुए वरिष्ठ नेता सौरभ चुलाना को प्रदेश में प्रवक्ता की ज़िम्मेदारी दी है। सौरभ जी, सबसे पहले स्वागत है आपका Khabar Padtal में।
बहुत बहुत धन्यवाद राजीव भाई।
सौरभ जी, जिस तरह से आपको ज़िम्मेदारी दी है कांग्रेस ने, प्रवक्ता बनाया है प्रदेश में, किस किन मुद्दों को लेकर के आप इस बार जो है जनता के बीच में जाएँगे और कांग्रेस को और मज़बूत करने के लिए क्या कुछ जो है थीम है आपके पास में जिसको लेकर के आप जो है और कांग्रेस को और यहाँ मज़बूत करेंगे?
देखिए, विधानसभा चुनाव ख़त्म हो चुका है और मैं समझता हूँ जनता ने अपना निर्णय दे दिया है और मेरे, मुझे पूर्ण विश्वास है कि पूर्ण बहुमत के साथ कम से कम अड़तालीस सीटें हम जीतने जा रहे हैं और कांग्रेस पार्टी अपनी सरकार बनाने जा रही है। और डबल इंजन की जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, जनता ने उसे नकार दिया है। ना खाऊंगा ना खाने दूंगा कहते कहते इस जुमलों की सरकार ने इस देश की अर्थव्यवस्था को खा दिया। आम नागरिक के लिए, आम जनमानस के लिए अर्थव्यवस्था, आम जनमानस जीडीपी, एनपीए ये सब नहीं समझता। आम जनमानस के लिए अर्थव्यवस्था के चार ही पाए होते हैं, चार स्तंभ होते हैं अर्थव्यवस्था के। उसमें उसका रोजगार, उसके घर की किचन, उसके घर का सिलेंडर और पेट्रोल सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। और आम जनता इस बात को समझ रही थी, हमारी मातृशक्ति इस बात को समझ रही थी, क्या कमल का फूल हमारी सबसे बड़ी भूल साबित हुई? जो साढ़े चार सौ रुपये का सिलेंडर कांग्रेस के सरकार में मिला करता था वो हज़ार रुपये तक पहुंच गया। सर, पेट्रोल पंप आज सरकारी लूट के अड्डे बने हुए हैं, सौ रुपये से ऊपर पेट्रोल बिक रहा है और रोजगार युवाओं के पास है नहीं, युवा दर दर धक्के खा रहा है। तो मैं समझता हूँ कि जनता ने अपना मैंडेट दे दिया है और कांग्रेस पार्टी अपनी सरकार बनाने जा रही है। विकास के मुद्दे पे, विकास बनाम जुमलेबाजी ये चुनाव हुआ है और विकास को जनता ने चुना है, कांग्रेस पार्टी को चुना है।
नज़दीक रह गया है अभी अगले साल अगर 2023 की बात की जाए तो नगर निगम के चुनाव होने हैं प्रदेश में, और उसके बाद अगर 2024 की बात की जाए तो फिर देश में प्रधानमंत्री यानी कि लोकसभा का चुनाव होना है। किस तरह की तैयारियाँ रहने वाली हैं इस बार, और जो आपने अभी गिनवाए हैं इसके अलावा और कौन सी उपलब्धियाँ रहेंगी कांग्रेस की जिसको लेकर के आप जनता के बीच में जाएंगे और लोगों को कांग्रेस के प्रति जागरूक करेंगे?
देखिए, कांग्रेस पार्टी अपनी एक लड़ाई जो है उसको बिल्कुल तरीके से लड़ती है। हम मुद्दा वहीन नहीं हैं। भारतीय जनता पार्टी मुद्दा वहीन थी, विकास वहीन थी, इसलिए उनको अपने तीन तीन मुख्यमंत्री बदलने पड़े।
और कांग्रेस पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में स्पष्ट किया है, चार धाम चार काम, चार लाख युवाओं को हम रोजगार देंगे, चालीस हज़ार रुपये बीपीएल परिवार जो हैं, जो अर्थव्यवस्था में कमज़ोर हैं, उनको चालीस हज़ार रुपये सालाना कांग्रेस पार्टी देने का काम करेगी। जो सिलेंडर हज़ार रुपये के पार पहुँचा दिया है भारतीय जनता पार्टी ने, कांग्रेस पार्टी उसे पाँच सौ रुपये में प्रदेश के अंदर देने का काम करेगी।
लेकिन सबसे बड़ी चुनौती कांग्रेस के लिए यहाँ यह है कि बीजेपी ने जिस तरह से कांग्रेस को एक मुस्लिम पार्टी घोषित कर दिया है कि अगर कांग्रेस को अगर आप वोट देंगे, कांग्रेस का अगर आप समर्थन करेंगे तो एक मुस्लिमों को समर्थन करेंगे, इस तरह की जो एक जो लोगों में एक हवा फैल चुकी है, जो चल चुकी है, उसको कैसे बंद करेंगे?
नहीं, देखिए, ये जुमलेबाजी आप जनता को, ये अपीसमेंट की जो पॉलिटिक्स है, ये भारतीय जनता पार्टी करती है। कांग्रेस पार्टी सेकुलर पार्टी है, सबको साथ लेके चलती है। कांग्रेस पार्टी जब विकास होता है तो उसका लाभ सबको मिलता है, किसी एक व्यक्ति विशेष को, किसी एक वर्ग को नहीं मिलता, वो सबको मिलता है। विकास जो होता है सबके लिए होता है।
यही बात बीजेपी करती है कि हम लोग पक्षपात नहीं करते हैं, अगर सिलेंडर उज्ज्वला योजना चली तो मुस्लिम को भी मिली और सबको मिली, लेकिन कांग्रेस को वो पर्टिकुलर जो है मुस्लिम पार्टी बना करके उन्होंने जनता के बीच में एक ऐसी उनकी मानसिकता बना दी है कि लोग जो है अब कांग्रेस को मुस्लिम पार्टी की तरह ही देखते हैं।
नहीं, मेरा मानना ऐसा नहीं है। ये भारतीय जनता पार्टी का काम है तुष्टिकरण की राजनीति करना, अपीसमेंट की पॉलिटिक्स करना। और भारतीय जनता पार्टी, आप देख रहे हैं, उत्तराखंड का चुनाव खत्म हो चुका है, उत्तर प्रदेश का चुनाव चल रहा है, पंजाब का चुनाव चल रहा है, गोवा का चुनाव चल रहा है, सब जगह जिस तरह से नफरत का बीज बोया जा रहा है अपने अपने राजनीतिक मंच के मंच से ये लोग भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं वो हिंदू बनाम मुसलमान और इस तरीके की राजनीति करने का काम कर रहे हैं। जनता इस चीज़ को समझ चुकी है। जनता अब जितना मर्जी बलगरा, बलगराने की कोशिश कर लें, जनता अब अपने भटकने वाली नहीं है।
आपने देखा तो ये थे हमारे साथ प्रदेश प्रवक्ता सौरभ चिलाना, जिन्होंने साफ तौर पर बताया कि इस बार जनता भटकाव में आने की स्थिति में नहीं है और लगातार कांग्रेस जिस तरह से बीजेपी बरगलाती है, जनता को गुमराह करती है, उन सभी मुद्दों को लेकर के इस बार ये जनता के बीच में जाएंगे। और इनका दावा है कि इस बार नगर निकाय के चुनाव में भी और इसके साथ ही लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस एक अच्छी परफॉर्मेंस के साथ देश में अपनी सरकार बनाएगी। कैमरामैन विशाल के साथ मैं राजीव चावला, Khabar Padtal, रुद्रपुर।